हर खबर को सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल parliamentary business को सब्सक्राइब करें, सभी वीडियोस को लाइक और शेयर करें और सभी ताज़ा अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। Ram mandir का भूमि पूजन 5 अगस्त को हो गया, लेकिन जैसे राम मंदिर पर पहले राजनीति होती थी, अब भूमि पूजन होने के बाद भी विपक्ष की बयानबाजी थमने का नाम नहीं ले रही है। दरअसल राम मंदिर भूमि पूजन पर अब Sambhal से समाजवादी पार्टी के सांसद डॉक्टर shafiqur rahman barq का विवादित बयान सामने आया है। बर्क ने कहा कि बीजेपी सरकार ने अपनी ताकत के बल पर अदालत से अपने हक में फैसला कराकर पूरी जमहूरियत और सेकुलरिज्म का कत्ल किया है। बाबरी मस्जिद थी, है और हमेशा रहेगी। बता दें, इससे पहले भी सांसद ओवैसी ने राम मंदिर भूमि पूजन को लेकर बयान दिया था, जिसके बाद अब सुर में सुर मिलाते हुए Sambhal से समाजवादी पार्टी के सांसद डॉक्टर shafiqur rahman barq को भी बैठे बिठाए मुद्दा मिल गया। उन्होंने मीडिया को दिए गए बयान में कहा कि अयोध्या में बाबरी मस्जिद थी, बाबरी मस्जिद है और बाबरी मस्जिद रहेगी। मुसलमान मायूस ना हो, वो योगी और मोदी के रहमो करम पर नहीं है। मुसलमान अल्लाह के भरोसे जिंदा है।
संग बुनियाद रखना जमहूरियत का कत्ल करना है और सेकुलरिज्म का कत्ल करना है। ऐसा बहरहाल इस जमहूरी मुल्क के अंदर ये जो अमल हो रहा है, इस अमल पर उन्होंने शायद कभी गौर नहीं किया कि हम जो कुछ भी यहाँ पर ये कर रहे हैं बहरहाल किस बुनियाद पर कर रहे हैं। ठीक है, अब चूँकि उनकी गवर्नमेंट है, उन्होंने अपनी ताकत के बलबूते पर यहाँ पर जो इस संग बुनियाद रख दी और अदालत से भी, अदालत आलिया से भी अपने फेवर में करा लिया इसको, तो ये कानूनी इंसाफ नहीं है, बल्कि हमारे साथ बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी हुई है। लेकिन हमने सब्र से काम लिया है और आज भी हम अल्लाह के भरोसे पर ये उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह ये जगह हमेशा मस्जिद थी, मस्जिद है, मस्जिद रहेगी, इसको कोई मिटा नहीं सकता। इस बात को अल्लाह की ने जो हुक्म दिया है।
आपको बता दें कि सांसद डॉक्टर बर्क बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी के संयोजक भी हैं। सांसद डॉक्टर बर्क हमेशा विवादित बोल के लिए जाने जाते हैं। पहले भी ईद उल जुहा को लेकर भी बयान देकर सुर्खियों में आए थे, जिसमें उन्होंने कहा था कि अगर मुसलमान सामूहिक नमाज अदा करेंगे तो देश में कोरोना खत्म हो जाएगा। और एक बार फिर सांसद बर्क राम मंदिर पर बयान देकर सुर्खियों में हैं। बता दें कि समाजवादी पार्टी हमेशा से ही अयोध्या में श्री राम मंदिर बनने का विरोध करती रही है। समाजवादी पार्टी के संरक्षण मुलायम सिंह यादव पर साल 1990 में अयोध्या में कार सेवकों पर गोली चलाने का आदेश देने का भी आरोप है। अखिलेश यादव ने भी कभी श्री राम मंदिर का समर्थन नहीं किया है। parliamentary business के लिए Sambhal से सनी गुप्ता की रिपोर्ट।